नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका good morning india की खबरों में। देश में कोरोना वायरस के मामले फिलहाल थमते नजर नहीं आ रहे हैं। देश के अलग अलग राज्यों में कोरोना का कहर जारी है। रविवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 4,03,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए, जबकि कोरोना की चपेट में आए 4,000 से ज्यादा कोविड मरीजों की मौत हो गई। देश में लगातार बढ़ते कोरोना मामलों के बीच मरीजों के ठीक स्वस्थ होने की दर में कमी आ रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक पिछले 24 घंटे में 4 लाख से ज्यादा मामले सामने आए। वहीं इस दौरान 3 लाख से ज्यादा लोग ठीक भी हुए हैं। पिछले 24 घंटे में हुए कुल मौतों का आंकड़ा 4,000 से ज्यादा है। नए मामलों के साथ ही देश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा 2,22,96,414 हो गया है। देश में अब तक ठीक हुए मरीजों की संख्या 1,83,17,404 है। देश में कोरोना से मरने वालों की संख्या 2,42,362 है। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केसेस 37,36,648 हैं। पश्चिम बंगाल में आज ममता मंत्रिमंडल का शपथ ग्रहण होगा। तृणमूल कांग्रेस के 43 विधायक आज मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। माना यह जा रहा है कि इस मंत्रिमंडल में कई नए चेहरों को जगह दी जा सकती है। कई पुराने मंत्रियों के विभागों में फेरबदल हो सकता है। शपथ ग्रहण समारोह आज सुबह 10:45 राजभवन पे होगा। डॉक्टर अमित मित्र और ब्रात बसु अस्वस्थता के कारण वर्चुअल शपथ लेंगे। इससे पहले टीएमसी नेता विमान बनर्जी को लगातार तीसरी बार पश्चिम बंगाल विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया था। अमित मिश्रा, पार्थ चटर्जी, सुब्रत मुखर्जी, साधन पांडे, ज्योतिप्रिया मलिक, बात्रू बासु, बंकिम चंद हजरा, अरूप विश्वास, मलय घटक, डॉक्टर मानस भुइया, सोमेन महापात्रा, उज्जवल विश्वास, अनूप रॉय, फरियाद हकीम, रथिन घोष, डॉक्टर शशि पांजा, चंद्रनाथ सिंह, शोभन देव चट्टोपाध्याय, पुलक राय, गुलाम रब्बानी, विपल मित्र, जावेद खान, सपन देवनाथ और सिद्दीकुल्ला चौधरी को कैबिनेट मंत्री बनाया जा सकता है। बेचारा राम मन्ना, सुब्रत साहा, हुमायूं कबीर, अखिल गिरी, चंद्रिमा भट्टाचार्य, रत्ना देनाग, संध्या रानी टुडू 32 और बुलू चिक बराई, सुजीत बोस और इंद्रिल सेन को स्वतंत्र प्रभार की जिम्मेदारी मिल सकती है। वहीं दिलीप मंडल, शियल साहा, श्रीकांत महतो, जस्मीन शबीना, वीरवाहा हसंदा, ज्योत्सना मंडी, मनोज तिवारी और परेश चंद अधिकारी राज्य मंत्री बन सकते हैं। कोरोना मरीजों और कोरोना के ठीक हुए मरीजों में ब्लैक फंगस इन्फेक्शन जैसे म्यूकोरमाइकोसिस कहते हैं, घातक हो सकता है। इस संबंध में केंद्र सरकार ने एक एडवाइजरी जारी की है। एडवाइजरी में कहा गया है कि अनियंत्रित डायबिटीज और आईसीयू में ज्यादा दिन बिताने वाले कोविड के मरीजों में ब्लैक फंगस में होने वाली बीमारी का असर सही समय पर इलाज नहीं किया जाए तो ये घातक हो सकती है। इस बीमारी में आंख, गाल और नाक के नीचे लाल लाल रंग के रैशेज हो जाते हैं। सबूत के आधार पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और Indian Council of Medical Research ने इसके इलाज और प्रबंधन से संबंधित एडवाइजरी जारी की है। इसमें कहा गया है कि हवा से सांस खींचने पर यह बीमारी हो सकती है। इसमें ब्लैक फंगस अंदर आ जाते हैं जो लंग्स को संक्रमित कर देते हैं। कोरोना से संक्रमित मरीज या कोरोना से स्वस्थ हुए मरीज में ब्लैक फंगस इन्फेक्शन देखा गया है। ब्लैक फंगस इन्फेक्शन आमतौर पर उन लोगों में होता है जिनका शरीर किसी बीमारी से लड़ने में कमजोर होता है। वो आदमी अक्सर दवाई लेता है और उसमें कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है। आंख और नाक के नीचे लाल रंग पड़ना और दर्द होना, बुखार आना, खांसी होना, सिर दर्द होना, सांस लेने में तकलीफ होना, खून की उल्टी होना, मानसिक स्वास्थ्य पर असर होना, देखने में दिक्कत, दांतों में दर्द, छाती में दर्द इत्यादि ये बीमारी के लक्षण हो सकते हैं। जो बीमारी अनियंत्रित डायबिटीज के शिकार हैं या जिसका शरीर बीमारी से लड़ने में उतना कारगर नहीं हो सकता जितना होना चाहिए, ऐसे मरीजों में ब्लैक फंगस इन्फेक्शन होने का जोखिम ज्यादा होता है। इसके अलावा जिसके शरीर में इम्यून कमजोर होता है उसे भी बीमारी होने का खतरा है। ऐसे मरीज जो किसी कारणवश लंबे समय से स्टेरॉइड ले रहे हैं उनमें भी ब्लैक फंगस का जोखिम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। Good morning india की खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए News World India.